Hello Everyone, Welcome to Biosomes आज हम बात करने वाले हैं periods पर हाँ जी, हम बात करने वाले हैं periods पर ये topic ऐसा है कि जिस पर कभी खुल कर कोई information नहीं दी जाती है जो भी मिलती है थोड़ी से complicated मिलती है periods और उससे related questions के बारे में आज हम discuss करेंगे केवल general discussion करेंगे उसके बाद इसकी जो biological process है या जो हमारी anatomy है उसके बारे में हम आगे बात करेंगे तो उससे पहले कुछ questions है जिसका जवाब हम जाना चाहेंगे या जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है कि क्या होते है periods किस age में ये शुरू होते हैं क्या होता है menstruation cycle क्यों female body में ही periods होते हैं क्या periods जरूरी है ovulation क्या होता है ogenesis क्या होता है fertilization क्या होता है reproduction क्या होता है और क्या हमारी body में periods आने पर mood swings होते हैं तो क्यों होते हैं cramps क्यों आते हैं और साथ ही कभी-कभी जो periods का bleeding होती है उसमें सही smell क्यों आता है आज हम इन सारे points पर normal और general discussion करेंगे periods की बात करने से पहले हम female reproductive organs के बारे में जान लेते हैं ताकि हमें periods समझने में आसानी हो female की जो reproductive organ होते है उसमें एक pair में यानि की दो ovaries पाई जाती हैं जो की एक finger like projection यानि की fallopian tube के द्वारा uterus से जुड़ी होती है uterus से cervix जुड़ा होता है और cervix से ही vagina जुड़ा होता है जो की female का main reproductive organ होता है जिसका externally part दिखाई देता है अब हम बात करते हैं periods की periods mammal की हर एक female में होने वाली biological process है जो की animal और human body दोनों में पाई जाती है animal और human में होने वाले periods कुछ different होते हैं नॉर्मल शब्दों में कहा जाए तो periods फीमेर बाडी में होने वाली एक biological process है जिसमें उसके genital organ से bleeding होती है यह process per month होती है यह कुछ difference दिनों का भी होता ही है नॉर्मल जो puberty की age होती है उसमें period शुरू होते हैं नॉर्मल यह process human में 13 to 15 की age में start हो जाती है और 45 to 50 की age तक चलती है animals में यह time उनके adult age होने पर depend करता है periods का start होना और next period का आना यह एक cyclic process है इस cyclic process को menstrual cycle कहा जाता है female body में ovum का यानि egg का formation होता है जिसके mature होने के बाद ही periods का आना शुरू होता है वैसे तो baby girl के birth के time यह कहा जाए कि mother warm में ही जब female का gender decide हो जाता है उसी time female की reproductive organs और साथ में उनके sex hormones दोनों ही form होना शुरू हो जाते है पर जब puberty की age में female आती है तब इन hormones का secretion शुरू होता है जिससे reproductive organs का development भी शुरू होता है female में estrogen और progestron नाम की दो hormones का secretion होता है जिने हम sex hormone भी कहते है यह hormone female को sexually active करती है यह कहा जाए यह इसे reproductive बनाती है इन hormone का secretion ही secondary characters को लाता है secondary characters जिन में female में periods का आना breast का size increase होना pubic hairs का grow होना साथ ही opposite gender की और attraction होना यह सारे secondary characters में आते हैं ovary में ovum का formation होता है और यह ovum fallopian tube की help से uterus में आता है क्योंकि female का ovum motile नहीं होता है इसलिए fallopian tube उसे help करती है uterus तक ले जाने में जब ovum को कोई sperm नहीं मिलता यानि कि वह fertilize नहीं होता तब यह mature ovum अपने आपको रप्चर कर लेता है साथ ही उसके आसपास की जो cells होती है या उसके tissues होते हैं वो भी रप्चर हो जाते हैं ovum के साथ साथ उसमें polar bodies present होती है और यह polar bodies जब रप्चर होकर body से बहार निकलती है उसे ही हम white discharge कहते हैं ovum human body की सबसे बड़ी cell होती है इसमें nucleus, cytoblast और other cell organelles भी पाये जाते हैं यह ovum दीरे दीरे vagina के तुरू blood के form में body से बहार निकलता है यहाँ पूरा duration तीन से पास दिन का हो सकता है और menstruation cycle जो होता है वो लगभग 28 days का होता है पर कभी कभी यह 24 से 45 days तक vary कर सकता है और यह सारी चीज नॉर्मल होती है period beneficial होते हैं क्योंकि यह हमारी body में बनने वाले extra tissues को periods के दोरान हमारी body से बहार कर देते हैं साथ ही यह हमें heart की disease से भी बचाता है और हमारी body हर मन्त बेबी को prepare करने के लिए कुछ tissues का formation करता है जिसे भी यह पूरी तरह से remove कर देता है जिससे cancer जैसी disorder से भी बचाया जा सकता है period cramps क्या होते हैं cramps यह बहुत painful process होती है या कहाजा एक painful moment होता है जो कि हमारी body में uterus के contraction की वज़े से होता है हमारे body के waist cells को यानि कि जो uterus पर बने extra tissues है उसे निकालने के लिए हमारा uterus contract होता है यानि सिकुडता है जिसके कारण यह cramps होते हैं इसे हम stomach cramps भी कहते हैं और यह cramps जब heat अंदर generate होती है तो यह cramps कम हो जाते है vomiting, loose motion या mood swings इन्हें हम PMS भी कहते हैं यानि कि pre-menstrual syndrome यह periods के दोरान या periods आने से पहले होने वाली process है क्योंकि periods के दोरान हमारी body में hormones का secretion जादा होता है जिसके कारण body में internally heat generate होती है और उसी के कारण vomiting का होना और loose motion का होना common होता है साथ में हमारी body में ovary, ovum का formation भी शुरू कर देती है जिसके कारण हमारी body में internally hormone का secretion बढ़ जाता है जिसके कारण हमारे mood swings होते है उस time हमें खुद पता नहीं होता कि हमारे mood swings क्यों हो रहे है कभी irritation होता है, कभी anger होता है, कभी loss of appetite होता है यानि भूख नहीं लगती ये सारे symptoms होते हैं, वो mood swings के symptoms होते है साथ ही body pain होना या back pain होना ये भी periods के ही symptom है क्योंकि इस time हमारी body में थोड़ी सी weakness आ जाती है energy की कमी हो जाती है जिसके कारण हमारी body में pain होना शुरू हो जाता है periods से related एक महत्वपूर्ण बात हर एक female में periods की process अलग अलग होती है सबकी process सेम नहीं होती जरूरी नहीं है कि हर एक की periods सेम ही हो और एवन एक ही girl में periods अलग अलग हो सकते हैं जरूरी नहीं कि इस month यदि आपको cramps नहीं होया हो तो next month ना हो या body pain हुआ हो तो next month ना हो यह change होता रहता है यह सारी चीज़ें depend करती हमारी body की activity पर हमारी diet पर और हमारे आसपास के environment पर भी यदि हम stress में होते हैं तो periods delay भी हो सकते हैं यदि हमारी diet प्रॉपर नहीं तो भी हमारे periods डिले हो सकते हैं period smell period के दौरान blood में cells के साथ साथ कुछ tissues भी होते हैं और कुछ bacteria भी mix होकर आते हैं जिनकी normal कुछ order होती हैं जिसके कारण period blood में smell होती हैं साथ ही यदि हमने diet में कोई ऐसी चीज़ ली है जिसकी strong smell होती है तब भी हमारे period blood में smell आती है बट यह इतना जादा strong नहीं होता है heat और temperature भी periods पर effect करते हैं क्योंकि heat का direct connection होता है hormone से heat hormones को जल्दी active कर देते हैं इसलिए गर्म चीज़ खाने पर या कुछ ठंडा खाने पर हमारे periods पर effect होता है